नमस्कार अच्छा शान्त हो जाएं शान्त हो जाएं तो मेरा काम असान हो जाएगा सबसे पहले आप सबका यहां बहुत गहुत स्वागत कि आप यहां आए यात्रा में शामिल हुए बारत जोड़ो न्याई यात्रा में शामिल हुए और आपने अपने पूरी शक्ति अपना पुरा प्यार इस यात्रव को दिया अच्छा भाया आप शान्त हो जाए आप शान्त हो जाए शान्त हो जाए देखिए आप यहां पास में कड़े हैं आप अवाज कर रहे हैं नहीं डिस्कुर्म बद कीजी आप तो पिछले साल हमने पिछले साल हमने कन्या कुमारी से कन्या कुमारी से कश्मीर तक यात्रा की चार हजार किलो मेटर हम चले यात्रा का लक्ष भारत को जोडने का था जो देश में RSS और BJP ने नफरत फैला रखी है हिंसा का महौल बना रखा है उसके किलाफ हमने यात्रा की और यात्रा का बहुत अच्चा नतीजा निकला कि देश में लोगों को पता लगा कि दो विचारधाराओं के बीच में लगाई है एक विचारधारा नफरत की हिंसा की और दूसरी विचारधारा महपत आदर प्रेम की यात्रा में से नारा निकला नफरत के बाजार में महपत की दुकान खोलनी है बात समझ आई ? बात समझ आई ? नफरत के बाजार में महपत की दुकान खोलनी है अब सवाल उठता है की देश میں नफरत हिंसा क्यों पैल रही है इसका कारन भाई और बहनो अन्याए है BJP की सरकार RSS की विचारधारा देश में सिरफ हिंसा और नफरत नहीं फैलारी है वो देश में अन्याए फैलारे है मैं आपको आज दो तीन उधारन देना चाहता हूँ, पूरा का पूरा फाइदा, देश का पूरा का पूरा धन, दो तीन बड़े उधियोग पतियों को दिया जा रहा है, उनके नाम आप जानते हो, क्या नाम है उनका, पूरा देश जानता है, चाहे वो एरपोर्ट्स हो, पोर्ट्स हो, इंफ्रस्ट्रक्चर हो, किसान की जमीन हो, ये सब चीजें, नरेंद्र मोदी, एक व्यक्ति के हवाले कर रहे हैं, नोटबंदी की, GST लागू की, और देश में बयंकर बेरोजगारी फेला दी, आज इस देश में, युवाज चाहे भी, उसको रोजगार नहीं मिल सकता, क्योंकि सारे छोटे उत्योग, स्माल और मीटियम बिजनस, पब्लिक सेक्टर यूनिट, BGP ने खतम कर दिये हैं, रद कर दिये हैं, यहां बोकारों में बहुत अच्छा उधारन है, पब्लिक सेक्टर यूनिट है, यहां पे जितना रोजगार लोकल लोगों को मिलना चाहिए, वो नहीं मिलता, और कॉंट्राक लेबर देश में फैलाते जा रहे हैं, मैं यहां साफ कहना चाहता हूँ, मैं इस कॉंट्राक पर नहीं है, यह शिर्मिकों के खिलाब अन्याय हो रहा है, तो चाहिए क्सान हो, चाहिए मदूर हो, चाहिए वह युवा हो, सबके खिलाब BJP की सरकार अन्याय कर रही है, सिरफ आर्थिक अन्याय नहीं, समाजिक अन्याय आदिवासियों की जमीन चीनी जाती है, उनको अपना हक नहीं दिया जाता गलतों को गलतों को दबाया जाता है और ओभी सिवर्ग जो है उनका जो हक है, अभी आएंगे आपके पास आजाई उपर आजाई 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 देखिये मैं यात्रा में हम लोगों से बात करते हैं साथ आठ घंटे हम बात करते हैं पंदरा भीस मिनट हम अपनी बात रखते हैं मेरी मीटिंग होती रहती है मैं किसानों से मिलता हूँ मजदूनों से मिलता हूँ लेबर यूनियन के लोगों से मिलता हूँ युवाओं से मिलता हूँ सेना को जिन से निकाला गया एक लाख पचास हजार युवाओं को उनके रेप्रेजेंटिटिव से मिलता हूँ अगनी वीरों से मिलता हूँ मैं आज इनको माइक्रोफोन देना चाहता हूँ कि वो हिंदुस्तान के कॉंट्राइक लेवर की हालत के बारे में आपको दो मिनट बताएं बुलिए बहुत बहुत धायदाबाद ना हो जी जेस की आज जो मुझूदा हालात में सो परतिस्त मुझूरों का में नैंटी एक परतिस्त ठीका मुझूर काम करते हैं जिसका सो इनका डेस में पसास क्रोड से भी अधी खाए लेकिन उसका हालात सबसब बत्तर से बत्तर हो जा रहा है जो कॉंगरेस का ताइम में उनचा 13 में जो कानूल बना कंपेंसर से नेक उनचा 27 में जो तेडिन नेक उनचा 37 में जो पेमेंट वेजेसे देश का अजारी का पहला दिन उनचा 47 में इंडेस्टर डिस्पूट एक बनाया मिनमम वेजर्श एक बनाया बुनास एक बनाया समान का समान बेतल बनाया लेकिन आज पुटी सरकान है इस तमाम कानूल को धोजिया उड़ा के नया कानूल लाया जो क्र्प्रेट का पुझिवच्टी का हाथ में देद दिया कुर्ण कुरोल मुझ्दूरोँ को और साइअ बेबॉस उनको इन्नाई dobr लिए अज्णा मुझे जारफन में आया ऑलिए जो कुर्ण पुरल के जो मुझूर है ठीका मुझूर है उनका जोई ना होड़ा है उनको ने आई में ला नियां खिरा उन tablets करने के लिए उन इसे बहुत भहुत धनर्वान है आप मुझे बात बताऊ आपने ने सुनिये आप मुझे एक बात बताऊ मुझे ये बात मुझे ये बात थे सम्झ نہیں 30-40 साल आपने काम किया आप मुझे बताइए यह जो मीडिया वाले है आपकी बात कभी क्यों नहीं रखते आपको मीडिया में देश कभी देख नहीं पाता मजदूरों की आवाज नहीं आती किसानों की आवाज नहीं आती बेरोजगार युवाओं की आवाज नहीं आती आप मुझदूर देश का निर्मांत नहीं है मुझदूर देश को बना है निर्मांत क्या है अब मेंधूर का महनत का जंता का जो आवा आज आई उस आवाज को उठाने का जिम्हबारी मीडिया का है लेकिन मीदिया कोर्पेलेट घरोना का ही हिफाज़त में उनका ही करांग उनके लिए ही पबंधना सरकार लिए काम करता है उसीने गरीब मेहनद कस मौझदूल का वाज को ना उठाके उनका साथ अनना ही किया जा रहा है इसलिए मैंने आपको यहां कड़ा किया है कि वो मजबूर उनको चोइस ना मिले वो अब आपको दिखाना पड़ेगा इसलिए मैंने आपको यहां कड़ा किया जयेह झाल झाल